गुड मॉर्निंग कक्षा पाँच। अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए, उसमें निकालिए पेज नंबर पैंतीस। बच्चे, पेज नंबर पैंतीस यानी कि नंबर्स हमने कर लिए हैं। अब ये हमने पार्ट पूरा पढ़ लिया है, आज हम इसका अभ्यास करेंगे। तो आप निकालिए page number thirty eight. Page number thirty eight में है, ये देखिए पेज नंबर थर्टी एट है। इसमें मौखिक प्रश्न, लिखित प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति और दिए गए शब्दों से वचन बदलिए। तो सबसे पहले हम करेंगे इसके रिक्त स्थानों की पूर्ति। रिक्त स्थानों की पूर्ति आप यह कॉपी से लिखिए। दिनांक बाईस तारीख आप लिखेंगे वचन, कॉपी में उतारेंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब देखिए, शब्द के जिस रूप से किसी एक वस्तु या प्राणी का बोध होता है उसे कहते हैं, उसे कहते हैं वचन। ख, हिंदी भाषा में वचन प्रकार होते हैं, दो प्रकार। कितने प्रकार होते हैं? दो। ग, जातिवाचक शब्दों का प्रयोग में होता है। तो जातिवाचक शब्दों का प्रयोग होता है एक वचन में। आप क्या लिखेंगे यहाँ पे? एक वचन। फिर घ, आंसू, हस्ताक्षर, बाल और प्राण शब्दों का प्रयोग सदा होता है बहुवचन में, तो आप लिखेंगे बहुवचन। इसी प्रकार से है तीसरा वाला, दिए गए शब्दों में वचन बदलिए। आप देखिए यहाँ कॉपी से देखिए, बुक से देखिए, जो आपकी पुस्तक में है वहाँ पे दिए गए शब्दों में वचन कहीं एक वचन और बहुवचन लिखेंगे। तो कहीं पे इन्होंने क्या दे रखे हैं, एक वचन लिखे हैं, आपने उसका बहुवचन लिखना है। कहीं पे बहुवचन दे रखे हैं, आपने उसका एक वचन लिखना है। तो यहाँ से लिखेंगे, ये देखो यहाँ से ऐसे एक वचन फिर बहुवचन। आँख का क्या होगा? आँखें, ठीक है, आँख का क्या होगा? आँखें। फिर उन्होंने बहुवचन में दे रखा है बेटे, तो बेटे का क्या होगा? बेटा। फिर दे रखा है पुस्तक, तो पुस्तक का होगा पुस्तकें बहुवचन में। ऐसे आगे करते हैं। फिर एक वचन बहुवचन में नीति, तो हम लिखेंगे नीतियाँ। फिर है वस्तुएं, तो हमने लिखा वस्तु। और यहाँ पे है गुड़िया, तो यानी कि गुड़ियाँ। और छात्र का होगा छात्रगण। इसमें एक है ये वाला देखिए आप, यहाँ पे ये पेंसिलें हैं तो यहाँ पे आएगा पेंसिल, पेंसिल का होगा पेंसिलें, ठीक है। इसी प्रकार से अब आते हैं इसके प्रश्न उत्तर। तो इसके मौखिक प्रश्न है। मौखिक प्रश्न आप यहाँ से देखिए, जो आपके यहाँ देखिए सबसे पहले मौखिक प्रश्न है, लिखित प्रश्न है। ये यहाँ से देखिए आप, यहाँ लिखे हुए हैं आपके लिए मौखिक प्रश्न। वचन से क्या पता चलता है? वचन से संख्या का पता चलता है। वचन से क्या पता चलता है कि वचन संख्या कितनी है, यानी कि संख्या में एक है या एक से ज़्यादा है। ख, हमेशा एक वचन में प्रयोग किए जाने वाले कोई तीन संज्ञा शब्द बताइए। तो हमेशा एक वचन में कौन रहता है? पानी, मिट्टी और तेल। ये क्या रहते हैं? एक वचन में ही रहते हैं। इसी प्रकार से इसके लिखित प्रश्न में आई है, वचन के कितने भेद हैं नाम लिखिए। तो वचन के दो भेद है, एक वचन और बहुवचन। ख वाला है, बहुवचन में हमेशा प्रयोग होने वाले दो शब्द का वाक्य के रूप में प्रयोग करना है आपने, यानी कि पहले बहुवचन में कौन से शब्द होते हैं, फिर उनके वाक्य बनाने हैं। तो आँसू, दर्शन, हस्ताक्षर ये हमेशा क्या होते हैं? बहुवचन में ही होते हैं। तो हमने इनका वाक्य कैसे किया? आपके आँसू आ रहे हैं, यानी कि वाक्य प्रयोग कर दिया। आँसू क्या होता है? बहुवचन में होगा। और उनके दर्शन हो रहे हैं, यानी कि दर्शन और आँसू ये हमारे बहुवचन में होते हैं और हमने ऐसे ही इनको शब्दों में प्रयोग करना है। आप इतना ही करेंगे, बाकी का अभ्यास हम दूसरी वीडियो में करेंगे।